गुड मॉर्निंग दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर देजे और इस चानल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देजे ताकि आप हमारी कोई भी वीडियो मिस ना करें और ये बिल्कुल फ्री है गुड मॉर्निंग वेस्टीजेंस मेरा नाम है डाइटीशन रिजुता देव वेस्टीज हेल्थ और नूट्रिशन स्पेशलिस्ट नूट्रिशन की फील्ड में मुझे ग्यारा साल का अन्भव है और इनी अन्भवों को समेटते हुए मैं आज आपके लिए कुछ खास टिप लेकर आई हूँ इस कोविट सिचुएशन में इस पेंडिमिक में सबसे जादा जरूरी है कि हम थ्री सीज को अवॉइड करें यह थ्री सीज है क्लोज कंटाक्ट में हमें आने से बचना है स्पेश जो क्लोज हैं ग्राउडड हैं उनसे बचना है इसके साथ साथ अपनी इम इमिनिटी बहतर हो सकते हैं और उसमें आपको वेस्टीज के सप्लिमेंट खास मदद कर सकते हैं कुछ सप्लिमेंट हैं जिने इस सिचुएशन में हमें जरूर लेना चाहिए सी बक्थान सी बक्थान की अगर मैं बात करूं तो इसमें 190 प्रकार के बायो आक्टिव कंपाउ इसके साथ जरूर लीजे कोलेस्ट्रम कोलेस्ट्रम तीन साल की उम्र के बाद से आप बच्चों को दे सकते हैं बच्चों और बड़ों दोनों की इमिनिटी को बहतर करेगा इसमें 100 गुना जादा एंटी बॉडीज है रेगुलर मिल्की अपेक्षा जो हमारी पैसिव इमि इसके साथ साथ कर्क्यूमिन प्लस कर्क्यूमिन की अगर मैं बात करूं तो कर्क्यूमिन एंटी इंफ्लमेटरी एनजिस्टिक एंटी सेटिक प्रॉपर्टी रखता है और वेस्टीज का ही कर्क्यूमिन क्यों खास है क्योंकि इसमें कर्क्यूमिन के साथ साथ आमला और पि प्रेपरीन मौझूद है जो इन दोनों की बायोविल्टी को बहतर कर देती है। साथ ये सारे इंग्रीडियन वही हैं जो मिनिस्ट्री ओफ आयूश हमें लेने के लिए कह रही है। इसके साथ एक और सप्लिमेंट जिसे जरूर से शामिल करिए वो है क्रिल ओयल जो इंफ्लमेशन को कम करता है। ओमेगा 3, ओमेगा 6 fatty acid है फॉस्फोलिपिट के साथ जो उनका बहतर अब्सोशन कराते हैं। और साथी साथ clotting को बनने से रोकते हैं, उन्हें गुलने में मदद करते हैं। साथ में LRG9, LRG9 नाइट्रिक ओकसाइड देता है, जो की फेपडे के वो हिस्से जो काम कर रहे हैं और oxygen आ रहा है उनमें। वहाँ पर blood flow को बहतर कर देगा जिससे की वो blood oxygen को लेकर हमारी body के other part तक पहुचा सकें और हम multi-organ failure से बच सकें। इसके साथ साथ इन सुरक्षा कवचों के साथ जरूरी है कि आप mask जरूर पहने, disinfectant का यूज करें और साथ ही साथ हातों को बार-बार sanitize करते रहें। steam लीजिए, जैसे हातों को sanitize करना जरूरी है वैसे ही फेफडों को sanitize करने के लिए steam लेते रहें। प्रोटीन रिच खाना जरूर खाईए, अगर आप प्रोटीन रिच खाना नहीं खा पा रहे हैं तो प्रोटीन पाउडर को अपनी daily diet में जरूर से शामिल करें। इन चीजों को follow करिए और साथ ही साथ अपना खास ध्यान रखिए। Hopefully आप इन टिप्स को जरूर से follow करेंगे और दूसरों तक भी पहुचाएंगे। So thank you so much, wish you well.